एरे है घोड़े का सेर एरे है गर्दन ये है पूच और ये दोनों प्यार और ये हो गिया घोड़ा ये है सीन ये है मूँ ये है पेट ये है गर्दन और ये है पीट इसको बुलते है गाई ये है मूँ ये है अगले का पैर ये है पूच ये दोनों कान और ये है पिछले वाला पैर और इसको बोलते है सुवार ये है इसका मूँ ये है पूच ये है पीट और ये है गर्दन का नीचे ये है पेट और ये है पैर इसको बोलते है भेड ये है होट ये है पैर ये है पूच ये है पैर और इसे कहता है बड़क ये है मुरी पैर और दे का साथ इसका बच्चा इसका पाखा, यह है सेर, यह दूसरा पाखा, और इसे कहते है मुल्गी, यह है इगोड़े का कान, यह है उनका दात, यह अगला पैर, और यह पिछला पैर, और यह रहे है उनके पैट, और इसे कहते है, गधा, यह है कुट्टे का मुँझे निकला हुआ जीब, यह है अगले पैर, यह है पीछे का एक पैर, और यह है दूसरा पैर, और यह है गर्दम के पीछे का भाग, इसे कहते है कुट्टा, यह है उसका मू, यह है यह है एस्का लामू, यह है राद, यह दूसरा पैर, यह पुच्ट के सदूसरा पैर, इसे कह रता, कहते हैं, बिल्ली, यह है गाजर का एक भाग, और यह है गाजर, यह है पेट, यह है दूसरा भाग, यह है इसका सेर, और यह है पेर, और यह से कहते हैं, खडगोस, यह है पंक, और यह है पीछे का डंक, यह है पेट, और यह है इसका सर, और हाद में है बल्टी, और यह से कहते हैं, मुदु मक्की, यह है पंक, और यह है दूसरा पंक, और यह है इनका सेर, और यह पीछे वाला दोटो पंक, और यह से कहते हैं, तितली, यह है चुवे का सेर और कान, और यह है पेट, और यह पिछला पैर, और यह है उनका पूछ, अस साथ में मक्खन, और यह से कहते हैं, चुवा, यह है महर का मूँ, यह है पेट, और यह का साथ बहुत सार पंक, और यह है उनका पैर, और यह से कहते हैं, मूर, यह है उसका अधा मूँ, और यह रहा अधा मूँ, साथ में उनका पेट, और यह है पैर, यह नहीं उनका पूछ, और यह से कहते हैं, बंदर, यह है उनका पंक, और यह दूस्रह पंक, और यह सका पूछ, यह सका से, और यह से कहते हैं, उलू यह है सेर यह है पंक यह है पेट और यह है पीछे का पंक और यह है नीचे का पंक और इसे कहते है मचली यह है उसका मूँ और यह है नीचे बाला पंक और यह उपर बाला पंक और यह है उनका पूच और इसे कहते है डॉल्फीन इले ही आखो का साथ होट इस प्यार और एक प्यार यह है एक पंक और एक पंक अरी से के टहाँ, प्याँ विन।